नमस्कार कक्षा आठवीं के प्रिय छात्रों, Prakalp फन विद Hindi में आपका स्वागत है। आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत में से पहली कविता ध्वनि पर चर्चा करेंगे। यह सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा रचित है। इस कविता में कवि ने प्रकृति का सुंदर वर्णन किया है, साथ ही मानवीय मनोभावों का भी वर्णन किया है। कवि ने जोश और उत्साह से इस कविता में यह बताने की कोशिश की है कि कवि के जीवन में अभी-अभी वसंत आया है, उनके जीवन में बहुत कुछ करना बाकी है। वे औरों को भी प्रोत्साहित करते हुए कविता को आगे बढ़ाते हैं, दूसरों को प्रोत्साहित करते हुए यह बताने की कोशिश करते हैं कि वे भी जीवन में आगे बढ़ें, अपने आलस्य को छोड़ें और जीवन में अपनी मंजिल को पाएं। चलिए कविता की ओर बढ़ते हैं। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाइए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूं आपको उसकी खबर मिलती रहे।
कविता है ध्वनि और इसके कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। पहले शाब्दिक अर्थ देख लेते हैं। मृदुल यानी कोमल, वसंत है वसंत ऋतु। वसंत ऋतु में चारों तरफ फूल खिलते हैं, पेड़ों पर नए नए पत्ते आते हैं और वसंत को ऋतुओं का राजा भी माना जाता है क्योंकि इसमें पूरा वातावरण महक उठता है, सुंदर हो जाता है। कवि प्रकृति से प्रेरित हैं और वे दूसरों को भी प्रेरणा देते हैं। प्रकृति से प्रेरित होकर कवि आशावादी हैं, यानी ऑप्टिमिस्टिक हैं। उनमें जोश और उत्साह भरा हुआ है और इस जोश और उत्साह को वे दूसरों के साथ भी बांटना चाहते हैं। वे कहते हैं कि अभी उनका अंत नहीं होगा, यानी अभी उनके जीवन का अंत नहीं होगा, उनके काव्य जीवन का अंत नहीं होगा, उनके कवि रूपी जीवन का अंत नहीं होगा, क्योंकि अभी-अभी उनके जीवन में वसंत आया है। कहते हैं मेरे वन में वसंत आया है। जंगल में जब वसंत आता है तो पूरा जंगल हरा भरा हो जाता है, चारों तरफ रंग बिरंगे फूल खिल उठते हैं, चारों तरफ खुशियां छा जाती हैं, जोश और उत्साह रहता है। तो कवि कहते हैं कि उनके जीवन में भी अभी ऐसा ही वक्त आया है जब उनमें जोश है, उत्साह है कि वो कुछ जरूर करेंगे।
उनका काव्य जीवन अभी रुका नहीं है। उनका मानना है कि जीवन में करने के लिए बहुत कुछ बाकी है और वे उसे करके रहेंगे। इसलिए कहते हैं कि अभी उनका अंत नहीं होगा। वे आशा से भरे हुए हैं, उनके मन में उत्साह है, उनके मन में यह बात जम गई है कि वे ज़रूर अपने लक्ष्य तक पहुँच पाएँगे और रुकेंगे नहीं, आगे बढ़ते जाएँगे। हरे हरे ये पात, डालियाँ, कलियाँ, कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूष मनोहर। फिर से पहले शाब्दिक अर्थ की ओर। पात यानी पत्ते, लीव्स, डालियाँ, पेड़ की डालियाँ यानी ब्रांचेस ऑफ़ अ ट्री, कलियाँ कहते हैं अधखिले फूल यानी बड्स, गात का मतलब है शरीर, स्वप्न यानी सपना, कर यानी हाथ, निद्रित यानी सोई हुई, अस्लीप, प्रत्यूष का मतलब है सवेरा, मनोहर यानी सुंदर, मनोहर यानी जो मन को खुश कर दे, सुंदर। चलिए अब इसका अर्थ समझा दूँ। कवि प्रकृति से प्रेरित होकर युवकों को संदेश दे रहे हैं और किस प्रकार संदेश दे रहे हैं, चलिए आगे देखते हैं। पहले देखते हैं कि प्रकृति के बारे में वे क्या कहते हैं। यहाँ पर वसंत ऋतु के समय प्रकृति में क्या बदलाव आता है, ये बताते हुए कहते हैं कि वसंत के दौरान पत्ते हरे भरे हो जाते हैं, पेड़ की डालियाँ, फूलों की कलियाँ सब कोमल हो जाते हैं, इनके शरीर कोमल हो जाते हैं। अगर आपने कभी ध्यान दिया हो तो वसंत ऋतु के समय जब फूल खिलते हैं, रंग बिरंगे फूल चारों तरफ़ रहते हैं, तो पेड़ों के तने भी जो वास्तव में खुरदरे रहते हैं, वसंत के दौरान वे भी कोमल हो जाते हैं, नरम हो जाते हैं, यानी सॉफ्ट हो जाते हैं। वही बताया यहाँ पर कवि ने। कवि कहते हैं कि उनका सपना है कि वे अपने कोमल हाथों को इन कलियों के ऊपर फेर कर उनकी नींद भगा दें और एक नया सवेरा जगाएँ। उन कलियों की नींद भगाकर नया सवेरा जगाना यानी उन कलियों को फूलों के रूप में बदल दें। अब देखते हैं कि कवि वास्तव में दूसरों को, दूसरे युवकों को क्या बताना चाहते हैं। कवि कहते हैं कि जिस प्रकार वसंत ऋतु में प्रकृति चारों तरफ़ जोश और उत्साह भर देती है, चारों तरफ़ सभी सोई हुई कलियों को, सोए हुए पेड़ों को जागृत कर देती हैं, जागरूक कर देती हैं, उसी प्रकार कवि भी इस देश के युवाओं को जागरूक करना चाहते हैं।
उनका मानना है उनका जोश और उत्साह कहीं ना कहीं खो गया है। अब कवि चाहते हैं कि वो अपने उत्साह और जोश से दूसरों में भी उत्साह और जोश भरें। वे कहते हैं कि यह उनका सपना है कि वे अपने मृदुल कर से, अपने कोमल हाथों से युवाओं को जागरूक करें। निद्रित यहाँ पर युवा सोए हुए हैं, यानी इस संसार से विमुख हैं, यानी वे नहीं जानते कि चारों तरफ़ क्या चल रहा है। वे नहीं जानते कि अच्छाइयाँ क्या है जीवन में। जीवन में जोश और उत्साह किस प्रकार भरा जा सकता है, किस प्रकार लक्ष्य की ओर पहुँचा जा सकता है। कवि चाहते हैं कि वे ये सब दूसरों के लिए करें और उनके जीवन में, यानी दूसरों के जीवन में एक सुंदर सवेरा लेकर आए। सुंदर सवेरा का मतलब क्या होता है? जब किसी के जीवन में सुख आता है, एक नया दौर आता है, उसे सवेरा कहा जाता है। तो कवि भी चाहते हैं कि वे दूसरों के जीवन में अपने जोश और उत्साह के बल पर नया सवेरा लाएँ, ताकि वे भी अपने जीवन को समझकर आगे बढ़ें, अपने लक्ष्य तक पहुंचे, एक जगह बैठकर अपना जीवन बर्बाद ना करें, आगे बढ़ें और अपने इच्छित मार्ग पर चलकर लक्ष्य तक पहुँच पाएँ। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नव जीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं। पुष्प का अर्थ है फूल, तंद्रालस यानी नींद में अलसाया हुआ, स्लीपी, लालसा यानी इच्छा, अमृत का अर्थ है सुधा यानी नेक्टर, सहर्ष यानी खुशी से, विद हैप्पीनेस, सींचने का मतलब होता है पानी देना, टू इरिगेट। चलिए अब समझते हैं। पहले प्रकृति से संबंधित अर्थ देख लें। कवि कहते हैं कि वे हर फूल से उसका आलस खींच लेंगे। जो इच्छा है कि फूल अलसाना चाहता है। अब यहाँ पर कवि कहते हैं कि हम सभी को अलसाना अच्छा लगता है, मजा आता है। अगर हमें कोई कह दे कि तुम काम मत करो, थोड़ी देर बैठ जाओ, तो किसे नहीं भाता ये। कवि कहते हैं कि इस आलस को वे खींच लेंगे, वे फूल को आलसी नहीं बनने देंगे। क्या करेंगे? जो उनके जीवन में नया जोश और उत्साह है, उसकी मदद से वे फूल को भी सुधा यानी अमृत से सींचेंगे, हँसी खुशी सींचेंगे।
कवि चाहते हैं कि जिस प्रकार वे जोश और उत्साह से भरे हुए हैं, उसी प्रकार वे इस प्रकृति में भी जोश और उत्साह भर दें। अब देखते हैं कि वास्तव में कवि युवाओं से क्या कहना चाहते हैं। वे कहना चाहते हैं कि जो युवक जागरूक नहीं हैं, जो नींद में अलसाए हुए हैं, उस आलस को कवि खींच लेंगे। यानी जो उत्साह और जोश कवि के अंदर है, वे युवाओं को भी देना चाहते हैं, युवाओं में भी वही जोश और उत्साह भरना चाहते हैं, जिससे युवा भी अपने आलस को छोड़कर जीवन में आगे बढ़ें और सफलता पाएँ। कवि कहते हैं कि उनका जो ये नया जीवन है, अब नया जीवन क्यों कहते हैं कवि? क्योंकि उनके जीवन में अभी तक जोश और उत्साह है, अभी तक नयापन है, इसलिए अपने जीवन को नया जीवन कहते हैं। कवि कहते हैं कि जो उनका नया जीवन है, जो अमृत इस नए जीवन में भरा हुआ है, अमृत यहाँ पर जोश और उत्साह के लिए है, उस अमृत से वे दूसरों को भी सींचेंगे, वे दूसरे युवकों में भी यही अमृत भरेंगे, यानी यही जोश और उत्साह भरेंगे और हँसी खुशी ऐसा करेंगे जिससे कि युवक भी सही रास्ते पर चलें और सफलता पाएँ। द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, है मेरे वे जहाँ अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। शाब्दिक अर्थ देख लेते हैं। द्वार का अर्थ है दरवाजा यानी डोर, और अनंत का अर्थ है जिसका कोई अंत ना हो यानी एंडलेस। अभी तक हमने समझा कि कवि उन युवकों के बारे में बात कर रहे हैं जिनमें जोश और उत्साह नाम की चीज ही नहीं है, जो अलसाए हुए हैं, जिनको जिंदगी में आगे बढ़ने की कोई इच्छा ही नहीं है, जो जागरूक नहीं है। कवि कहते हैं कि ऐसे लोगों को वे द्वार दिखाएँगे यानी दरवाजा दिखाएँगे, यानी सही रास्ता दिखाएँगे, सफलता का सही रास्ता दिखाएँगे। युवकों को भी अपने अंदर के जोश और उत्साह से भरकर, अपने अंदर की आशा से भरकर उन्हें सही रास्ते पर ले जाकर मंजिल तक पहुंचाएँगे। कवि कहते हैं कि जब तक वे ऐसा नहीं करेंगे तब तक उनका अंत नहीं होगा। कवि कहते हैं कि उनके अंदर जो जोश उत्साह है और इस जोश और उत्साह के साथ मिला हुआ जो आनंद है वो अनंत है, यानी उसका कोई अंत नहीं है, उसकी कोई सीमा ही नहीं है। और इसी जोश और उत्साह को वे दूसरे युवकों में भी भरना चाहते हैं और इसलिए कहते हैं कि जब तक वे दूसरे युवकों में ये सारे गुण ना भर दें, जब तक वे दूसरे युवकों को उनके मंजिल तक पहुँचने का रास्ता ना दिखा दें, तब तक कवि का अंत नहीं होगा। उनके जीवन की तो अभी शुरुआत ही हुई है और उनके जीवन का अंत तभी होगा जब वे दूसरों में भी उनके अंदर के गुणों को भर दें, दूसरों को भी उनके मंजिल तक पहुँचने में मदद करें।
प्रिय छात्रों, आशा है आपको कविता समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई शंका, कोई संदेह हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अब मैं विदा लेना चाहती हूँ। नमस्कार।